हेलो फ्रेंड्स, सभी को नमस्कार। Welcome back to my YouTube channel. साथियों, आज की वीडियो में मैं आपके लिए एक अच्छा अपडेट लेकर आया हूँ और अपडेट यह है कि कोरोना से मृत परिषदीय विद्यालय के शिक्षकों के आश्रितों को नौकरी देने की तैयारी हो रही है। साथियों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे निवेदन है कि अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप मेरा यूट्यूब चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। देखते हैं पूरी खबर। गोरखपुर, कोरोना महामारी आपदा में मृतक शिक्षकों के आश्रितों को अनुकंपा के आधार पर तत्काल मृतक आश्रित नियुक्ति, अन्य देय के भुगतान आदि का लाभ दिए जाने के संबंध में। गोरखपुर जनपद में कोरोना से मृत परिषदीय विद्यालय के शिक्षकों व कर्मचारियों के आश्रितों को नौकरी तथा अन्य देयकों के भुगतान की बेसिक शिक्षा विभाग ने तैयारी शुरू कर दी है। बीएसए ने चार सदस्य समिति गठित करते हुए खंड शिक्षा अधिकारियों से ब्लॉकवार मृत शिक्षकों से संबंधित कागजात उपलब्ध कराने का निर्देश दिया है ताकि इस मामले में त्वरित कार्रवाई की जा सके। पंचायत चुनाव से लेकर अब तक जनपद में परिषदीय विद्यालय के 50 शिक्षकों व शिक्षणेतर कर्मचारियों की कोरोना संक्रमण के कारण मृत्यु हो चुकी है। इन शिक्षकों के आश्रितों को नियम अनुसार अनुकंपा के आधार पर नौकरी तथा जीपीएफ, बीमा व अन्य देयकों का भुगतान देने का प्रावधान है। इस प्रकरण का समय से निस्तारण करने को लेकर विभाग ने तेजी से पहल करते हुए निर्देश जारी कर दिया है। विभाग ने जिले के सभी खंड शिक्षा अधिकारियों को 17 मई तक अपने अपने ब्लॉक के मृतक शिक्षकों की सूची व उनसे संबंधित आवश्यक कागजात उपलब्ध कराने को कहा है। चार सदस्यीय मृतक आश्रित निस्तारण समिति। बीएसए ने मृतक शिक्षकों व कर्मचारियों के प्रकरण के निस्तारण के लिए नोडल अधिकारी के नेतृत्व में चार सदस्यीय मृतक आश्रित निस्तारण समिति गठित की है। इसके प्रभारी व नोडल अधिकारी कैंपियरगंज के बीईओ सुभाष गुप्ता को बनाया गया है। संबंधित ब्लॉक के खंड शिक्षा अधिकारी, सहयोगी अधिकारी व पटल सहायक फैसल हसन सिद्दीकी व मिथिलेश नंदन बतौर सहयोगी समिति में शामिल किए गए हैं। कोरोना से मृत जिले के शिक्षकों व कर्मचारियों के आश्रितों को नौकरी व देयकों के भुगतान के लिए समिति गठित कर दी गई है। समय से यह प्रक्रिया पूरी करने के लिए नोडल अधिकारी द्वारा इसकी नियमित समीक्षा की जाएगी। बी एन सिंह, बेसिक शिक्षा अधिकारी। साथियों, यह है वो आदेश जो बीएसए गोरखपुर की यहाँ से निकला है, दिनांक 10 मई 2021।
विषय है, जनपद में कोरोना महामारी आपदा में मृतक शिक्षकों के आश्रितों को अनुकंपा के आधार पर तत्काल मृतक आश्रित नियुक्ति, अन्य देयकों के भुगतान आदि का लाभ दिए जाने के संबंध में। आज पूरा विश्व कोरोना महामारी के प्रकोप का शिकार बना हुआ है। बेसिक शिक्षा विभाग जनपद गोरखपुर में कार्यरत कई शिक्षक शिक्षणेतर कर्मचारी भी इस महामारी से ग्रसित हैं, जिनमें से कतिपय शिक्षक शिक्षणेतर कर्मचारियों की मृत्यु भी हो चुकी है, जिनके आश्रितों को अनुकंपा के आधार पर नियम अनुसार तत्काल मृतक आश्रित नियुक्ति, अन्य देयकों के भुगतान आदि का लाभ दिया जाना है। मृतक शिक्षक शिक्षणेतर कर्मचारियों के आश्रितों को तत्काल लाभ प्रदान किए जाने हेतु जनपद स्तर पर मृतक आश्रित प्रकरण निस्तारण समिति का गठन किया जाता है, जिसमें निम्नलिखित अधिकारी कर्मचारी समिति के सदस्य के रूप में मनोनीत किए जाते हैं। नंबर एक, श्री सुभाष गुप्ता, खंड शिक्षा अधिकारी विकासखंड कैंपियरगंज, ये प्रभारी हैं और नोडल अधिकारी। नंबर दो पर संबंधित खंड शिक्षा अधिकारी जनपद गोरखपुर सहयोगी अधिकारी के रूप में कार्य करेंगे। नंबर तीन, श्री फैसल हसन सिद्दीकी वरिष्ठ सहायक पटल सहायक, श्री मिथिलेश नंदन परिचारक, ये भी सहयोगी के रूप में काम करेंगे। उक्त के क्रम में आपको निर्देशित किया जाता है कि अपने अपने विकास खंड के मृतक शिक्षक शिक्षणेतर कर्मचारियों के आश्रितों को तत्काल लाभ प्रदान कराए जाने हेतु आवश्यक पत्रावलियों को तैयार कराकर अधोहस्ताक्षरी कार्यालय में दिनांक 17 मई तक प्राप्त कराएँ, जिससे आश्रितों को ससमय उनसे संबंधित लाभ देयक प्रदान किए जा सके। उपरोक्त प्रकरणों की समीक्षा श्री सुभाष गुप्ता, खंड शिक्षा अधिकारी विकासखंड कैंपियरगंज जनपद गोरखपुर, प्रभारी नोडल अधिकारी द्वारा समस्त खंड शिक्षा अधिकारियों से संपर्क करके की जाएगी तथा खंड शिक्षा अधिकारियों को अपने स्तर से उक्त कार्यवाही को त्वरित व ससमय करने हेतु प्रेरित भी करेंगे। इसमें किसी भी प्रकार की शिथिलता न बरती जाए, मानवीय आधार पर उक्त प्रकरण को प्राथमिकता प्रदान की जाए। तो साथियों, यह आदेश था बीएसए गोरखपुर का, जो बहुत अच्छा आदेश निकाला है। मुझे लगता है कि उत्तर प्रदेश में अभी किसी भी बीएसए ऑफिस से इस प्रकार का आदेश नहीं निकला है। अब इसके बाद में और बीएसए भी इस प्रकार के आदेश निकाल सकते हैं। साथियों, ये फार्म है जो भरा जाना है, मृतक आश्रित की नियुक्ति हेतु आवेदन पत्र का प्रारूप। साथियों, इस आदेश की और इस फार्म की जो पीडीएफ है मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उपलब्ध करा दूंगा। तो साथियों, आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आएगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसे आप लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। धन्यवाद।